साल का सबसे बड़ा त्यौहार दीपावली 12 नवंबर को है, लेकिन पाँच दिवसीय यह पर्व धनतेरस से शुरू हो जाता है। धनतेरस को जमकर खरीदी की जाती है। धनतेरस पर सोना खरीदने का महत्व है, लेकिन अगर आप सोना नहीं खरीद पा रहे हैं तो इसके साथ चांदी खरीद सकते हैं। चांदी नहीं खरीद सकते तो अष्टधातु या फिर इसके अलावा अन्य कोई चीज़ जो आप खरीद सकते हैं वो खरीद सकते हैं। पंडित अनिल कुमार पांडे के अनुसार उन्होंने बताया कि भुवन विजय पंचांग के अनुसार 10 नवंबर से लेकर 11 नवंबर तक धनतेरस मनाई जा रही है। 10 नवंबर को ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट से शुरू होकर 11 नवंबर को बारह बजकर छियालीस मिनट तक भुवन विजय पंचांग के अनुसार धनतेरस है।
धनतेरस के दिन सोने चांदी वाहन अन्य चीज़ें खरीदी जाती हैं। इसका क्या महत्व रहता है और किन किन मुहूर्त में ये खरीदारी की जा सकती है?
देखिए, सोना खरीदने के लिए धनतेरस के दिन विशेष मुहूर्त है और बाकी सभी चीज़ें खरीदने के लिए पूरा धनतेरस ही शुभ है। आपके पास अगर सोना खरीदने की हैसियत नहीं है तो आपको चांदी खरीदना चाहिए, उसकी नहीं है तो कोई धातु का दूसरी चीज़ खरीदनी चाहिए। वो अगर आप नहीं खरीद सकते हैं तो कुछ भी आप खरीद सकते हैं। धनतेरस भुवन विजय पंचांग के अनुसार 10 तारीख को ग्यारह बज के इक्कीस मिनट दिन से अगले दिन अर्थात 11 तारीख को बारह बज के छियालीस मिनट तक रहेगा। सोने की खरीदारी के लिए हस्त नक्षत्र, मेष लग्न, वृश्चिक लग्न, सिंह लग्न अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। अतः इन तीनों लग्नों में या हस्त नक्षत्र में आपको सोना खरीदना चाहिए। बाकी सामान आप पूरे धनतेरस के मुहूर्त में कभी भी खरीद सकते हैं।